हेलो हाई वरीवान दिस इंजीनियर निखिल पाइंडे वलकम तो वाई यूटूब चैनल मेंटावर इंजीनियर तो टोड़े वी आर गूंग तो डिस्कूस अगर हम बात करें रेजिस्ट्रेशन की नीट तो फुट्टिन पॉट्ट वन फॉर परसेंट जो इस बार ग्रोथ करिये कैंडिडेट्स की तो आप मान के चलिए कि 15.1 लाग स्टूदेट्स हैड बीन रेजिस्टरव वाई तो अगर हम का बात अगर फिमेल के डेगरी की चैनल के चलिए तो फिमेल के डेगरी से क्या है इस बार 1.65 लाग जादा है है मेल के डिग्री से अगर बात हम करें तो आपकी जो ओबीसी कर डिग्री यह है वो जो है जनल के डिग्री से आपकी जो है क्या बहुते 1.42 lakh students ज्यादा registered की है as compared to general category तो आपको ratio समाझ आ रहा होगा कि जो female candidate है male candidate से 1.65 lakh ज्यादा है इस बार अगर total number of students की बात करें या total number of need experiment की बात करें तो उन्होंने जो है 2,00,00 जो है पिछले साल से ज्यादा registered की है need to the 19 को तो ये तो रहा ratios की बात कर रहे है अगर आप इन जनरल अगर बात करें कि what is the expected cutoff for 15% all India quota for general candidate तो मैं कहूंगा they have to score 460 out of 720 अगर उस 460 नमबर अगर लेके आते हैं तो they are eligible for 15% all India quota बट क्या ये exactly इतने नमबर से हमारे government college में हम सीख कर सकेंगे तो चलिए हम इसको वीडियो में एक एक करके discuss करते हैं तो सबसे पहले बात हम 36 गड़ की करेंगे तो 36 गड़ में six number of total of college government colleges running in 36 गड़ तो जो छे आपके government colleges हैं इन में से आपका है रायपूर है बिलासपूर है जगदलपूर है रायगड है नांदगाओं है और अंबिकापूर है ठीक है जो इन में सबसे जो बेस्ट कॉलेज जो बच्चों के हिसाब से जो माना जाता है क्योंकि सबसे पुराना campus भी रहा है इड़ी जो रायपूर पंडी जवाला ने अनुन मेडिकल college और इसमें जो है आपकी 150 seats हैं और यह सबसे पहले भरा जाता है college तो अगर हम बात seats की करें तो टोटल नंबर आप seats का अगर आप calculate करेंगे इन 6 college की तो आपकी जो है 600 seats होती है ठीक है क्योंकि इसमें जो है आपका जैसे रायपूर के अगर बात करें तो रायपूर में है तो 100 seats है तो अगर इन total को अगर आप 6 हों को अगर add करेंगे तो आपकी 600 total seats लिखालती है अब बच्चों हम जो है आपको seat metrics से बारे में बताएंगे तो बच्चो seat metrics को समझने के लिए थोड़े से data को आपको calculate करने के ज़रुवत हैं जैसे कि अब आपको मैंने बताए कि 6 colleges हैं आपके medical के government medical college तो अगर GMC आपके 6 college है तो इनकी total number of seats कितनी हो गई 600 हो गई अब इसका seat metrics ऐसे बनता है आप अपन इसको समझते हैं तो बच्चों सबसे पहले तो आप इसमें से 15% all India quota की seats अठा दीजिए अगर मैं 600 seats के 15% लिकालता तो approximately 90 होगी ठीक है बट क्योंकि decimals में आते हैं तो हम इसको क्या करते हैं 89 seats आपके all India quota की remove कर दीजिए अब इसके बात जो 600 से आप फिर से जो 3% है जो आपका central quota जैसे जो state जिनके पास खुद की medical college नहीं है अगर वो बच्चे सीख करना चाहते हैं तो यह जो है उन उन states के लिए जो है यह रहता है लिकालने के लिए ठीक है तो यह आपका central quota कितना होगा 3% अगर फिर से 3% लिकाले तो 18 होता है बट हम उसको 17 लेकर चलते हैं तो 17 seats इसकी हो गई आप 89 प्रस 17 को add करिए जो आता उसका आप 600 से minus की यह जो बच्ची भी seats है यह आपकी हो गई 85 85% state quota MBBS अब यह जो बच्ची भी जो आप 85% है मतब जो 494 जो seats आ रही है जो आप जिसमें से आप 15% All India quota को हटा रहे हैं 3% आप सेंटल पूल quota को हटा रहे हैं इसके बच्ची भी seats है वो हमारी 85% किसके लिए होगे CG candidates के पास जिन बच्चों के पास क्या है domicile है यह तो हो करें तो यह जो 494 seats है इसमें general category के लिए हमारी seats कितनी हो जाती 208 तो 208 seats are reserved for general category अब अगर हम ST category के बात करें तो इस 494 94 से जो हमारा 32% है that is reserved for ST category candidates and 12% seats are reserved for SC category candidates और अगर OBC category के बात करो तो उनके लिए हमारे पास कितनी है 14% seats reserved है अब उसके अलाबा जैसे हमारे physical handicaps जो candidates उनके लिए 5% reserved है और जैसे freedom fighter उनके लिए 3% seats reserved है और female category के लिए जो female quota में जो आती है लड़किया उनके लिए जो लड़कियों के लिए जो seats is about 30% तो इस तरीके से आपकी जो 494 seats जो है इस तरीके से डिवाइड होगी और जो 600 seats है उसको मैंने पूरी तरीके से बताते जिस मैं आपको all India quota के कितनी seats होगी आपकी center pool के लिए कितनी seats होगी और फीजे जो बच्ची भी 494 seats है वो category wise कैसी होगी तो आपको आप समझ आ गया category wise हो गई अब बच्चो आपको यह समझ जाए कि कि sir अगर मेरे को all India quota से अगर माले जग किसी government college के seat उठाना किसकी 36 गड़की तो उसके लिए मैंने को minimum marks कितनी चाहिए तो बच्चो अगर मैं 15% all India quota for MBBS की बात करूँ तो आप मान के चलिए कि 540 प्लस आपको marks चाहिए किन की बात कर रहा हूँ बच्चो जनरल category के लिए unreserved category की बात कर रहा हूँ अगर आप ST category से बिलॉंग करते तो आपको मान के चलना कि 4 30 प्लस marks है किसके लिए all India quota से सीट अचीव करने के लिए और इसी तरीके से अगर बात SC की करें तो 400 प्लस अगर आपके पास marks है तो आप इसली जो है 36 की जो है गवर्मन कॉले से आप medical की सीट को MBBS की सीट को grasp कर सकते हैं तो कई बच्चे पूछ रहा हूँगे सर OBC के लिए इतना आप मान के चलिए ठीक है बच्चो तो इस तरीके से आपके All India quota की बात आ जाती है अब जो सबसे इंपोर्टेंट चीज है सरकी what about the 85% state quota for MBBS अब अगर मैं state quota की बात करूँ जो कि हमार 85% है तो बच्चो अगर मैं general category की बात करूँ तो पिछले साल जो general category की जो opening हुई थी और 619619 नंबर से जो हमारी opening हुई थी और जो closing हुई थी जो last closing थी वह थी 450 marks तो बहुत से बच्चे इसको लेकर चलते के सब हम 450 marks को क्या है मान के चलते की cut of a general category ठीक है आपका कहना भी बहुत हद तक सही है पर बच्चो मैं आप से कहूँगा कि आप जो है कम से कम 500 marks तो बि 450 was the last year cut off for the MBBS तो for the safer side you will take as a 480 plus marks similarly for SE category 334 was the previous year cut off for MBBS now you will take 360 plus marks for SE category for the safer side ठीक है बच्चो अगर मैं ST के degree के बात करो तो 258 था तो इसको हम जो अगर बात करें पिछले साल के comparison में तो इस साल के लिए मैं आपको कहूँगा 280 plus marks एकर आपका आता है तो आप safer side में मान के चले कि आपके MBBS को की तो आपका cut off क्या मान के चले तो general के लिए आप मान के चले 500 plus marks मानिए OBC के लिए 480 plus SC के लिए 360 plus और ST category के लिए 280 plus इतना आप मान के चले ठीक है बच्चो और ऐसे बहुत से बच्चों होंगे जिनका इनके अलाबा भी जो marks नहीं हा रहा है and they want to seek in the private medical college तो उनको जो minimum marks से यह रहेगा need के लिए वो रहेगा अपरोक्स 115 से 225 for the unreserved category and those who are belonging to STSE and OBC category the minimum they required marks for qualifying need is 96 to 120 marks अगर इतने marks है they will appear for the deemed university or the private university ठीक है बच्चों अब यह तो 6 medical government medical college की बात कर रहो है तीन medical college और है जिनके बारे में मैं आपको mention कर देना चाहता हूँ दो कि हमारे private medical college है पर इन तीनों medical colleges को 2018 में counseling में appear करने का मौका नहीं मिला था इसमें से हैं हमारे चंदुलाल medical college है सी संक्राचार medical college है और एक है हमारी रहिम्स राइपूर की अब अगर बात अगर में जैसे की 2017 में चंदुलाल को जो है counseling के तरह में मौका मिला था तो उनकी जो cut-off marks रही है वो है 446 marks रही है और जो उनका mop-up round रहा जो last में जो mop-up round रहता वो मालनी जे 50,540 50,542 में जो उन्होंने seats को ले ली थी अगर उन्होंने 2 counseling में अटेंट की थी round 1 counseling में आगर उनकी बात करें तो 12,321 था जिसमें उन्हों rank से उन्होंने seat ले ली थी MBBS की और एका second round की बात करें तो उनका जो गया है था 14,124 similarly संकराचार को एकी round counseling में मौकम रहते हैं चुकि उसी समय government day day provide के थे क्या आप करें यह मैं बात कर रहा हूँ 2017 की तो उनका जो cut-off marks रहा है वो चुकि बहुत जादा लो था 405 marks रहा है और उनका जो rank रहा है at that time 76,344 ठीक है बच्चो यह तो उसकी हो गई बात अगर मैं in private medical college की fees की बात करूँ तो इनकी परैनम जो fees है including hostel और इनकी tuition fee तो वो है आपके 7,30,000 के आज पास इनकी जो है fees होती है but they are not participated in the counseling of 2018 तो बस बच्चो इतना ही है इसके अलावा किसी भी तरीके के आपको कोई भी doubt हो मतलब भान लेजे आपको आपका कोई marks रहें को लेकर किसी भी तरीके को कोई confusion हो category वाइस आपको इसके अलावा भी अगर किसी वीडियो में आपको कोई भी बात समझ नहीं हो तो आप बिलकुल आप यूर फ्रिल फिरी तो comment in our comment box and we will provide you an answer as soon as we can so that's all I hope you find this video helpful if you find this video helpful please like my video subscribe my channel and don't forget to smash the bell icon so that you get notified and share as much as you can till then bye bye